सराब बंदी को ले करके जिस तरह की राय प्रसांद किसोर जी रख रहा है मुझे लगता है कि ब्यार की महलाओं का वो अपमान कर रहा है जो सराब की कमपनिया है उनको एक मैसेज दे रहे हो हो कि फंडिंग करो भाई हम जब आएंगे तो हम तुमारे लिए रास्ता तो उसके लिए बड़ा फंड चाहिए होता है तो कहीं से तो फंड आएगा तो फंड साहिद सराब कमपनियों से वो उमीद कर रहे हो है नमस्कार आप देख रहे हैं फर्स्ट इभ्यार में वह आपके साथ सैलन्स कुमर देखे हमारे साथ बाचित करने के लिए परदेश प सराब बंदी को ले करके जिस तरह की राय प्रसांत के सोर जी रख रहा है मुझे लगता है कि बियार की महलाओं का वह अपमान कर रहा है बिहार के अंदर सराब बंदी सिर्फ एक मॉडल के तोर पर नहीं लाया गया है बलकि बिहार के डेवलोप्मेंट में महलाओं को जो लागू की गई है तो महलाओं के साथ छिडखानी रह चले उनके साथ बदमासी या घरों के अंदर भी जिस तरह से पहले पुरुस दारूपी करके आते थे और घर के अंदर महलाओं के साथ मारपीट करते थे उस तरह की घटनाओं में बेहद कमी आई है और बच्चों को ब पूर्सों ने सराब छोड़ा है उनके अंदर वो खर्च करने की प्रविर्टी बढ़ी है यह तमाम सर्वे और इस तरह के जो आकड़े आते हैं उसमें यह चीजे हैं अब प्रसाम किसोर जी भाई चाहते होंगे कि यह इस तरह की बात करके जो सराब की कमपनिया हैं उनको एक मैसेज दे रहे हों कि फंडिंग करो भाई हम जब आएंगे तो हम तुमारे लिए रास्ता बनाएंगे लेकिन बिहार की जो महलाएं हैं वो निटीश कुमार जी की अगवाई में एंडिये ने जो यह फैसला किया है उसको ले करके बहुत संकल्पित है और उन्होंने कहते आपकी घर की महलाएं हो या बिहार की आबाम की जो भी महलाएं है उनकी यह आवाज थी जिसको निटीश कुमार जी ने सुना और उसको लागू किया फेज बाइज लागू किया पहले हुआ कि ग्रामिन में बंद करेंगे फिर दो-तीन दिन के अंदर ही महसूस हुआ कि नह सरकार चाहती क्या है सरकार चाहती है good governance महलाओं की भागेदारी और स्वारोजगार की भी एक इस्ति बने आप देखेंगे कि जिन लोगों ने भी सराब छोड़ा है या सराब में खर्च करना बंद किया वो दूसरे कई तरह की काम सुरू किये हैं और फिर अभी जो आर्थिक और जातिकत सर्वे हुआ उसे बहुत सारे डेटा आया उसके बाद आप देखेंगे कि दो लाख रुपे 96 लाख परिवारों को देने का फैसला हुआ आरचन बढ़ाने का फैसला हुआ यह तमाम चीजों को जब आप देखेंगे तो एक बात बहुत क्लिर है कि महलाओं को हर रोजगार में हर तरह की नोकरियों में चाहें वोसी बाट हो दरोगा की बात हो चाहें वो कलर की बात हो सिक्षक की बात हो हर 100 अनय हर विभाग में महलाओं को 50% आर्चन देना ये एक ऐसा पैमाना बनाता है बिहार को और उसके साथ जब हम सराबंदी के जो नुकसान है उसको जब हम जो फाइदे हैं उसको जब हम उसके साथ कलब करते हैं तो आप देखेंगे कि अगले 10-20 सालों में बिहार एक अलग लेवल पर आपको दिखाई रखना पार्टी कारकरताओं को बेतन पर रखना तो उसके लिए बड़ा फंड चाहिए होता है तो कहीं से तो फंड आएगा तो फंड साहिद स्राब कंपनियों से वह उमिद कर रहे होंगे जिस तरह से दो रासवा सीटे बिहार में खाली हुई एक पर तो ततकालिन परदे जाहिए जब मानिये प्रदेश सदक्स्तत्कालिन सम्राट चौदरी जी ने जब इसकी घोसना की थी यह तो बहुत क्लियर है कि जब यह घोसना हुई होगी हुई तो इंडिये के सभी जो लोग फैसला करने वाले हैं बिहार में चाहे वो बीजेपी के के इंदरे नित्रुत के लोग हों चाहे बिहार में मानिय मुखमंत्री जी हो या जो भी और व्यक्ति बिहार के अंदर एंडिये का फैसला करते हैं जाहिद से बात है कि उन सब की सहमती रही होगी तभी समराट चौदरी जी ने इसकी घोसना की है अब रही बात दूसरी सीट की तो दूसरी सीट पर जैदियू और बीजेपी में आपसी सहमती से कोई सीड़ता हुआ होगा कि किन को करना आने वाले दिनों में वो नाम भी आ जाएंगा और नोमनेशन भी हो जाएगा रही बात आज मैं कई पोर्टल से मैं देख रहा हूं मुझे लगता है कि इस तरह की खबरों से बचना चाहिए और बिहार के अंदर मानिय नितीश कुमार जी को या उनकी सहमती के बगैर कोई घोसना हो जाए मुझे नहीं लगता है कि इस तरह की कोई बात हो सकती है जो लोग भी गंभीर हैं बिहार की राजनीत को गंभीरता से समझते हैं वो निश्चित तोर पर समझते हैं कि जो बिवेक ठाकुर का सीट खाली हुआ वो दो साल का कारिकाल है मिशा भारती का जो सीट खाली हुआ वो चार साल का का कारिकाल है अखिर आपको जो जो सीटे मिल रही है या मिशा भारती जी वाली सीट मिल रही है अभी तो यह कहीं परचारित नहीं कि हुआ है या कहीं काम अवचारिक तोर पर एंडिये तय कर देगा और उसके बाद जब आएगा तो उसी नोटिफिकेशन में जो भी पार्टी जो जारी करेगी दिनांक और पत्रांक और उसके साथ उसी में वह लिखा होगा कि यह चार साल के लिए यह दो साल के लिए तो मुझे लगता है कि बह और इंडिये के जो घटक दल है उन तमाम ने तो उनने समझा और यह समझा कि मन्य उपेंदर कुसवाजी को सर सम्मान राज समान में सदन के अंदर ले जाना चाहिए और यह सदन दो साल का होगा कि चार साल का होगा इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है 26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं जारखंड के चातरों एवं अभिभावकों के बीच सरवादिक विश्वस्निय एवं लोक प्रियसंस्थान गोल नेशन्स लीडिंग इंस्टिटूट हमारा विश्वास गोल के साथ झाल